प्रिय छात्रों, आज हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की भूगर्भिक संरचना के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें देखिए आप, जो यहाँ की जो भूगर्भिक संरचना है वो विविधता युक्त है और अत्यधिक जटिल है। और भिन्न भिन्न जो भूगर्भिक युगों में हुए ऋतु प्रवाह और अपरदन और भूगर्भिक हलचलों के कारण इस महाद्वीप की संरचनात्मक स्वरूप अस्तित्व में आया, वर्तमान रूप सामने आया। अब इसी कड़ी में आप देखिए, जो भूगर्भिक संरचना को के आधार पर उत्तरी अमेरिका को चार भागों में बांटा है। पहला है कनेडियन अथवा लॉरेशियन शिल्ड। अब जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का मैप है उसमें जो पूरे महाद्वीप को इन चार भागों में बांटा है। आ, मैप आगे है और मैं आपको अभी बताऊंगा। देखिए, पहला है कनेडियन लॉरेशियन शील्ड, दूसरा है अपलेशियन पर्वत तंत्र अथवा पूर्वी भाग, और तीसरा है पश्चिमी उच्च प्रदेश या पश्चिमी कार्डिलेरा, और चौथा है मध्यवर्ती मैदान। ठीक है, ये चार भाग हो गए। अब आप देखिएगा, इस मैप के थ्रू आप देख सकते हैं। और मैप मैंने पहले आपसे हमेशा कहता ही हूँ कि आप एटलस को सामने रखा कर कीजिए। और इसमें देखिए, पहला है कनेडियन शील्ड, और इसकी कनेडियन शील्ड को ये देखिए इसमें दर्शा रखा है, और जो कि उत्तर पूर्वी भाग में फैली हुई है, और पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी भाग में अपलेशियन पर्वतमाला फैली हुई है। और एक है देखिएगा पश्चिमी उच्च भूमि या पश्चिमी कार्डिलेरा, और जो ये रॉकीज पर्वत के साइड का जो क्षेत्र है वो क्या है, पश्चिमी कार्डिलेरा वाला क्षेत्र हो गया। और जो ये मध्य का भाग हो गया वो कौन सा है, मैदान। ये कौन सा मैदान है, मध्यवर्ती मैदान, ग्रेट प्लेन्स, ये मध्यवर्ती मैदान हो गया। इस तरीके से ये चार भाग हैं। और दूसरे मैप में आप इसको अच्छी तरह से और समझ लेंगे। ये देखिए, ये चार भाग इसमें दर्शा रखे हैं। तो पहला पश्चिमी कार्डिलेरा, पश्चिमी कार्डिलेरा का जो ये कलर कर रखा है तो ये हो गया पहला पूरा पश्चिमी कार्डिलेरा के नाम से हो गया। और मध्यवर्ती मैदान, ये ग्रीन कलर में जो मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश को दर्शाया गया है। तीसरा है अपलेशियन पर्वतीय प्रदेश, ये तीसरा रेड कलर में है। और कनेडियन शील्ड प्रदेश ब्लू कलर में है, ये कनेडियन शील्ड हो गया। तो इस तरीके से इन चार भागों में भूगर्भिक संरचना को के उत्तरी अमेरिका को भूगर्भिक संरचनाओं के आधार पर बांटा है। अब ये देखिए, पहला अपन इन चारों के बारे में चर्चा करते हैं, इनकी जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तथ्य हैं इन पर चर्चा करते हैं। देखिए, जो कनेडियन शील्ड अथवा जिसको लॉरेशियन शील्ड कहते हैं, यह उत्तरी अफ्रीका महाद्वीप का एक स्थिर तथा सर्वाधिक प्राचीन भाग है। ठीक है, उत्तरी अमेरिका का सबसे प्राचीन भाग कौन सा हो गया, कनेडियन लॉरेशियन शील्ड। तो अपन को ये पता होना चाहिए इन चारों में जो आ, सबसे पुराना भाग कौन सा है, कनेडियन लॉरेशियन शील्ड वाला भाग। ठीक है, अब देखिए जिसका नाम क्या रखा, लॉरेशियन दृढ़ भूखंड के नाम से भी इसे जाना जाता है। महाद्वीप के उत्तर एवं पूर्व में स्थित कनेडियन शील्ड प्राचीनतम चट्टानों में निर्मित है। ठीक है, तो कनेडियन शील्ड कहाँ हो गई, उत्तर एवं पूर्वी भाग में, ठीक है, उत्तरी पूर्वी भाग में हो गई। मैप में आप देख सकते हैं इसको। और ये क्या है, प्राचीनतम चट्टानों से निर्मित है, ठीक है, क्लियर। इस भूखंड का ढाल उत्तर की ओर है। अब जो नदियाँ के आधार पे आप इसको देख सकते हैं कि नदियाँ किधर की साइड बह रही हैं, तो उस आधार पे अपन इसका जो ढाल देखेंगे तो वो किधर है, उत्तर की ओर है। औसत ऊंचाई इसकी क्या है, 300 मीटर के आसपास है, ठीक है। प्री कैम्ब्रियन चट्टानों से निर्मित यह दृढ़ भूखंड 4 बिलियन वर्ष पुराना है। ये कितना पुराना है, 4 बिलियन वर्ष। प्री कैम्ब्रियन की चट्टानें भी मिलती हैं यहाँ पे। और यह सिल्ड धात्विक खनिजों की दृष्टि से काफ़ी धनी है, यानी कि यह खनिजों का अजायब घर के रूप में जाना जाता है। इसकी चट्टानों में अतुल खनिज संपदा मिलती है। लॉरेशियन शिल्ड इन चट्टानों में अतुल संपदा मिलती है। तो ये कैनेडियन जो लॉरेशियन शिल्ड है, इसकी कुछ विशेषताएं हैं जो आपको ये पता होना चाहिए कि इस जो शिल्ड है तो इसमें क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं और इसकी चट्टानें कैसी हैं और ये कितना पुराना है, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। अब देखिएगा, इस भूखंड का अधिकांश भाग कनाडा में है, ठीक है, कनाडा में यह अधिकतर फैला हुआ है, इसलिए इसका नाम कनेडियन भी रखा हुआ है, जिसमें सेंट लॉरेंस घाटी और अकेडिया के छोटे भागों को छोड़कर आंतरिक मैदानों के पूरब में स्थित कनाडा के भाग सम्मिलित हैं। कुछ भागों को छोड़कर संपूर्ण भाग किसमें है, कनाडा में स्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका विस्तार सुपीरियर झील के दक्षिण की ओर, सुपीरियर उच्च भूमि तथा एन एडिरांडक पर्वतों के नाम के पास मिलता है। कुछ थोड़ा बहुत भाग इसका यूएसए में मिलता है, नहीं तो संपूर्ण भाग कहाँ है, कनाडा में। अब देखिएगा, इस शील्ड पर हिमानीकरण के कारण, हिमानीकरण का प्रभाव है इस क्षेत्र में, तो उससे कुछ झीलों के निर्माण हुए हैं, जिसमें Great Bear, Great Slave, Winnipeg, Athabasca आदि झीलों का निर्माण हुआ है, जो कि कहाँ स्थित है, कनाडा में। यह भूखंड इन झीलों के पूर्व में स्थित है, ठीक है। यह कहाँ स्थित है, इन झीलों के पूर्व में स्थित है। ये, ये सारे अब जो कैनेडियन शील्ड है, इसके दक्षिण और दक्षिण पूर्व में ग्रेट लेक्स तो दक्षिण में हो गया, और सेंट लॉरेंस क्या हो गई, दक्षिण पूर्व में स्थित नदी है, निम्न भूमि है, ठीक है। तो इस तरीके से कैनेडियन लॉरेशियन शील्ड के बारे में आप एटलस को सामने रखें और जो ये मैप बताए हैं उनके सामने रखकर और फिर आप अच्छी तरह से इसको समझेंगे तो आसानी से आपको ये समझ में आ जाएगा और महाद्वीप के बारे में एक लोकेशन आपकी क्रिएट हो जाएगी कि इस क्षेत्र में इस तरह की, की चट्टानें हैं, इस तरीके की यहाँ पे जलवायु है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब देखिएगा, जो ये इसमें देखो एक कलर कर रखा है, ये, ये कैनेडियन शील्ड का ही भाग है और ये बता रखा है आपने पश्चिमी कार्डिलियर मध्यवर्ती मैदान, अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र, इसमें लोकेशन बता रखी है। मैप मैंने इकट्ठे किए हैं काफ़ी, तो उसमें आपको कुछ सुविधा रहे, सुविधा अनुसार देखिएगा। अब देखिएगा, कनेडियन शील्ड का जो अपन चर्चा करी, ये क्षेत्र कनेडियन शील्ड है, ठीक है, जो एक इसमें तो ये देखिए कनेडियन शील्ड, हडसन की खाड़ी, लैब्राडोर का पठार देखो इधर है पूर्वी भाग में, और बैफिन की खाड़ी, ग्रीनलैंड, बैफिन द्वीप, आर्कटिक द्वीप समूह है ये उत्तर में जो भी है, तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। और जो इसमें संकेतक में लिख रखी हैं झीलें हैं, तो एक इसमें नंबर डाले हुए हैं one two three four, map में भी इसमें दर्शाए गए हैं, तो इनकी लोकेशन हो गई है। ग्रेट बियर झील कहाँ पे है, ग्रेट स्लेब, एथाबेस्का, रेनडियर, सेक्सेचवान और विनीपेग, ये झीलें हैं। और महान झीलें जो साउथ में इसमें दिखाई रखा है, और जो दक्षिण पूर्व में एक सेंट लॉरेंस इसकी नदियाँ, इसके बारे में चर्चा की गई है। अब ये हो गया आपका कैनेडियन शील्ड, इसका अलग से चित्र भी हो गया। अब इसके अलावा आप देखिएगा अपलेशियन पर्वत तंत्र, अपलेचियन जो अपलेशियन पर्वत तंत्र है इसका विस्तार देखिए आप। इसका विस्तार उत्तरी अमेरिका के मैप को सामने रखिए, उत्तरी अमेरिका के पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग में उत्तर की ओर, उत्तर की ओर न्यूफाउंडलैंड द्वीप। अब देखिएगा वहाँ न्यूफाउंडलैंड द्वीप कहाँ पर है, आप इसमें, आप इसको मैं आपको बता देता हूँ। न्यूफाउंडलैंड द्वीप, ये न्यूफाउंडलैंड द्वीप है, ये देखिए इधर, ये, ये वाला क्षेत्र न्यूफाउंडलैंड द्वीप है, जो लेब्राडोर, जो सेंट लॉरेंस नदी ये जा रही है अपलेशियन पर्वत के, और ये उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है, लेब्राडोर प्रायद्वीप के दक्षिणी पूर्वी भाग में ये पड़ता है। तो अपन जो पहली क्लास ली उसमें भी यहाँ पे उसमें देख पाएंगे कि न्यूफाउंडलैंड द्वीप कहाँ पे है। अब इसके बाद देखिएगा आप कि न्यूफाउंडलैंड द्वीप से दक्षिण की ओर फ्लोरिडा राज्य के उत्तर तक यह फैला हुआ है, ठीक है। अब ये आप जब आप मैप में इसमें लिखा हुआ है, मैप में आ, आपके सामने मैप है, तो न्यूफाउंडलैंड, न्यूफाउंडलैंड द्वीप के दक्षिण की ओर फ्लोरिडा राज्य के उत्तर तक यह फैला हुआ है। इस पर्वत का निर्माण कौन से काल में हुआ? हर्सियन भूसंचलन के परिणाम स्वरूप इसका निर्माण हुआ, हर्सियन काल में इसका निर्माण हुआ। और यह अपलेशियन पर्वत चार अपरदन चक्रों से गुजर चुका है। कितने चक्रों से गुजर चुका है? चार अपरदन चक्रों से गुजर चुका है। यह अत्यंत मोड़दार पर्वत है जो वर्तमान समय में अपरदन के कारण, अपलेशियन पर्वत का क्या हो गया है, चार बार अपरदन हो चुका है, तो अपरदन के कारण ये कम ऊंचाई वाला पर्वत बन चुका है और इसकी अधिकतम ऊंचाई इक्कीस सौ मीटर के आसपास है, ठीक है। विशाल पर्वत श्रृंखला के निर्माण के बारे में कहा जाता है कि यह पैलियोजोइक युग के अंत तक घने तलछटी जमाव की में उत्तर की ओर, उत्तर की पूरब दक्षिण में, एक सेकंड थोड़ा होल्ड कीजिएगा, उत्तर पूर्व में से दक्षिण पश्चिम तक अक्ष के सहारे बलन पड़ने से इस विशाल अपलेशियन तंत्र का निर्माण हुआ। ठीक है, किस युग में हुआ? पैलियोजोइक युग के अंत में। तलछटीय जमाओं के निक्षेपों से के उत्तर से दक्षिण पश्चिमी अक्ष के सहारे बलन की क्रिया के द्वारा इस अपलेशियन पर्वत तंत्र का निर्माण हुआ। संरचना की दृष्टि से यह प्रदेश बड़ा जटिल माना जाता है। ठीक है, अपलेशियन जो पर्वत है संरचना की दृष्टि से क्या माना जाता है? बड़ा जटिल माना जाता है। और बलन की क्रिया से इस जो तलछटीय जो जमा हुए हैं उनमें बलन की क्रिया बनने पड़ने पर यह उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर एक पर्वतीय श्रृंखला का निर्माण हुआ, जिसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। और यहाँ की जो भूमि है इसको विषम बताया गया है कि यहाँ की जो भूमि है वो विषम है और यहाँ पे कोयले के विपुल भंडार हैं, यानी कि कोयला यहाँ पे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अब देखिएगा, अब भू संरचना के आधार पर अपलेशियन को तीन भागों में बांटा गया है। पूर्वी भाग, इसे प्राचीन अपलेशियन के नाम से भी जाना जाता है। यह ट्रायसिक निम्न भूमि द्वारा उत्तरी और दक्षिणी दो क्षेत्रों से विभक्त है। ठीक है, अब जो नवीन अपलेशियन पर्वत है इसका विस्तार सेंट लॉरेंस निम्न भूमि, चैम्पलेन और तथा हडसन की घाटी तक होकर है। जो इसके उत्तरी भाग में जो नवीन अपलेशियन पर्वत है वो नया है और अपलेशियन पठार है वो उत्तरी, इसका विस्तार अलगेनी पठार, जो अलगेनी पठार है मैप में देखिए, अलगेनी पठार है वह दक्षिणी विस्तार, दक्षिणी विस्तार कम्बरलैंड पठार के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ दक्षिणी थोड़ा शुद्ध लिखा हुआ है, इसको थोड़ा सही कर लीजिए, दक्षिणी। ये तीन भागों में इसको बांटा गया है। अब देखिए जो संयुक्त राज्य अमेरिका है का उसका अधिकांश कोयला उत्पादक क्षेत्र कहाँ पे है? इस अपलेशियन पर्वतमाला में ही पड़ता है। और यहाँ पे उच्चतम कोटि का बिटुमिनस कोयला पाया जाता है और कोयला का क्षेत्र भी यहाँ पे संयुक्त राज्य अमेरिका में अधिक है। पूर्वी या उत्तर पूर्वी भाग में अमेरिका उत्तरी यूएसए के उत्तरी और उत्तरी पूर्वी भाग में कोयला विशेष मात्रा में पाया जाता है और इसका विस्तार पेंसिलवानिया, अब देखिए जो यूएसए के स्टेट हैं उनको देखिए, आपके पास मैप है, पॉलिटिकल मैप, उसमें देखिए पेंसिल्वानिया कहाँ पे है, वो पश्चिम से पूर्वी ओहियो, वर्जीनिया का पूर्वी और समीपवर्ती क्षेत्र तक यह फैला हुआ है कोयले का क्षेत्र। तो इन स्टेटों को आप उसमें देख सकते हैं मैप में कि इनकी लोकेशन कहाँ पे है। अब इसके अलावा मध्यवर्ती क्षेत्र उत्पादन की दृष्टि से दूसरा स्थान रखता है, ठीक है, मध्यवर्ती क्षेत्र है वो दूसरा स्थान रखता है कोयले के। और इसके बाद में जो टेनेसी, वर्जीनिया, केंटुकी राज्य हैं जो यूएसए के, ये क्या है, राज्यों में भी इस क्षेत्र का विस्तार है। और अलबामा राज्य के उत्तरी भाग में स्थित अनेक छिटपुट स्थानों पर कोयला का उत्पादन भी यहाँ पे किया जाता है। ये आपका अपलेशियन पर्वत क्षेत्र में जो कोयला का उत्पादन जहाँ होता है उसके बारे में बताया है थोड़ा सा। अब ये देखिएगा, जो तीसरा है जो उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में स्थित है, जो उत्तर से दक्षिण की ओर फैला हुआ है, वो है पश्चिमी उच्च प्रदेश, जिसको कार्डिलेरा भी कहते हैं, पश्चिमी कार्डिलेरा भी कहते हैं। यह उच्च प्रदेश उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के लगभग एक तिहाई से अधिक भाग पर फैला हुआ है। यह क्षेत्र कितना हुआ फैला है? एक बटा तीन भाग पर फैला हुआ है। महाद्वीप के पश्चिमी भाग में स्थित होने के कारण इसे पश्चिमी कार्डिलेरा कहते हैं। ये बात ठीक है, पश्चिमी कार्डिलेरा क्योंकि ये महाद्वीप के पश्चिमी भाग में स्थित है तो इसलिए कार्डिलेरा इसका नाम क्या रख दिया, पश्चिमी कार्डिलेरा। और यह पर्वतमाला कैसी है? नवीन पर्वतमाला है पश्चिमी कार्डिलेरा। इसमें रॉकीज पर्वतमाला भी है जो नवीन मानी जाती है, वलित पर्वत है यह, जिसका संबंध किस युग से, किससे है? अल्पाइन पर्वत निर्माण युग से माना जाता है। अब इसके अलावा जो पेंजिया महाद्वीप के विखंडित होकर पूरब से पश्चिम की होने पर वाले दबाव के कारण अब ये कहा जाता है, जो जब पेंजिया एक जगह था वेगनर के अनुसार, आपने फर्स्ट में पढ़ा होगा, तब इसका टुकड़े हुआ, विभंजन हुआ, तो कुछ भाग पश्चिम की ओर गए, कुछ भाग उत्तर की ओर गए। जो कुछ भाग जो पश्चिम की ओर गए उसमें क्या था, उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका। तो वो भाग है उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका। तो जब वो पश्चिम की ओर खिसक रहे थे तो उसमें क्या पड़ गया, बलन, रगड़ के कारण। और एक तो ये है कारण। और जब अपन इस थ्योरी को प्लेट टेक्टोनिक के अनुसार समझेंगे तो प्रशांत, प्रशांत महासागरीय प्लेट और उत्तरी अमेरिका प्लेट आपस में जब प्रशांत महासागरीय प्लेट कहाँ गई, उत्तरी अमेरिका प्लेट के नीचे गई, तो ये पश्चिमी कार्डिलेरा का निर्माण हुआ, ये माना जाता है। अब देखिएगा पर्वतीय भाग तीन लंब, इसके तीन भाग बताए गए हैं। एक तो हो गया जो ये पश्चिमी कार्डिलेरा है, इसके तीन भाग बताए हैं। एक तो हो गया रॉकी पर्वतीय क्षेत्र, ठीक है। दूसरा है अंतर पर्वतीय पठार, ठीक है, अंतर पर्वतीय पठार। और तीसरा है प्रशांत पर्वतीय क्षेत्र, जो कि प्रशांत के तट के सारे सारे फैला हुआ है, उत्तर से दक्षिण फैला हुआ है। अब ये देखिए इसमें, और इन जो रॉकीज पर्वत और प्रशांत के बीच में जो भाग है वो कौन सा हो गया, अंतर पर्वतीय पठार, ये हो गया <clears throat> आपका। अब ये देखिएगा <clears throat> ये हो गया आपका पश्चिमी कार्डिलेरा प्रदेश का पर्वतक्रम समझा रखा है। जो ये रॉकीज पर्वत दे रखी है आप देखिए मैप में, ये उत्तर से दक्षिण फैली हुई है पूरी भाग में। जो इस जो क्षेत्र है पश्चिमी कार्डिलेरा का, इसका पूर्वी भाग जो क्या है रॉकीज पर्वत है, और पश्चिमी भाग क्या है, पश्चिमी भाग क्या है, प्रशांत पर्वतीय क्षेत्र, ठीक है। और इसका जो मध्य का भाग वो क्या हो गया, अंतर पर्वतीय पठार वाला क्षेत्र हो गया। <clears throat> ठीक है, अब इसमें देखो कोलोराडो का पठार हो गया, बेसिन रेंज हो गई, कोलंबिया स्नेक पठार हो गया, ये पठार है। <clears throat> ये देखिए इसमें दे रखे हैं ग्रेट बेसिन, कोलोराडो का पठार, ये सारी चीज़ें इसमें हैं। तो इसके ये भाग हो गए, तो तीन भाग इसके कर रखे हैं पश्चिमी कार्डिलेरा प्रदेश के। और अब आप देखिएगा जो लास्ट है वो है मध्यवर्ती मैदान। अब मध्यवर्ती मैदान कौन सा है, आपने बात करी थी, ये देखो मैप में आपको वापस चर्चा करते हैं। मैप में मध्यवर्ती मैदान देखो ये दे रखा मध्यवर्ती मैदान, तो ये किस से घिरा हुआ है, ये पश्चिमी कार्डिलेरा, कैनेडियन शील्ड और अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र, इन जो तीन भाग हैं इन तीनों ओर से घिरा है, पश्चिमी कार्डिलेरा, अपलेशियन पर्वतीय और कैनेडियन, ये मध्यवर्ती भाग इनसे घिरा हुआ है। मैप से भी यह क्लियर हो रहा है, ए वन थ्री फोर द्वारा ये टू घिरा हुआ है। ठीक है, अब आप देखिएगा, हाँ, यह मैदान आर्कटिक सागर से लेकर मैक्सिको की खाड़ी तक अपलेशियन तथा रॉकीज पर्वत के बीच में स्थित है। ठीक है, और इसके पूरब में कैनेडियन शील्ड और अपलेशियन है तथा पश्चिम में प्रशांत उच्च भूमि है। यह भाग प्रारंभ में किसी समय तक छिछला समुद्र था, जो कालांतर में अपलेशियन और रॉकीज पर्वतों से जो अपरदन के कारण जो निक्षेप प्राप्त हुआ उससे यह क्षेत्र भर गया और ऊपर उठकर मैदान का रूप धारण कर लिया। ठीक है, ये इसकी कहानी है। ऊपर उठकर मैदानों में परिवर्तित हो गए। इस प्रकार यह मैदान नदियों द्वारा तलछट के जमाव से बना है। तो इस मैदान का निर्माण किससे हुआ है? नदियों के द्वारा जो तलछट लाया गया उसके जमाव से एक इसका निर्माण हुआ। इस मैदानी प्रदेश में हिम जलोढ़ निक्षेप के कारण भी मिलते हैं। ठीक है, किसके निक्षेप मिलते हैं इनमें? हिम जलोढ़ के निक्षेप भी मिल के निक्षेप के प्रमाण भी मिलते हैं। और इसकी परतदार चट्टानों में कोयले और खनिज की मात्रा प्रचुर मात्रा में है। ठीक है, यहाँ संचित भंडार बहुत सारे हैं इसके। अब इसके कुछ भाग किए हैं, मुख्य रूप से पांच भाग किए हैं, जिनमें मैकेंजी निम्न भूमि, बृहद मैदान, आंतरिक निम्न भूमि, आंतरिक उच्च भूमि और आंतरिक निम्न पठार, ये पांच भाग इसके किए गए हैं। जिसमें मैकेंजी निम्न भूमि कनाडा के उत्तरी भाग में, सुदूर उत्तरी भाग में है। ठीक है, और जो बृहद मैदान है यह रॉकीज के पूर्वी भाग में स्थित यह मैदान है, बृहद मैदान। और इसके बाद में जो आंतरिक निम्न भूमि है यह सुपीरियर, जो ये महान झील है, ग्रेट लेक्स हैं, ये पांचों झील हैं, जिसकी निम्न भूमि के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसके अलावा आंतरिक उच्च भूमि, आंतरिक उच्च भूमि में ओजार्क का पठार और ओपाटिक्स का क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है। ओजार्क का पठार कैम्बरलैंड के पठार का विस्तार का ही भाग है। ठीक है, तो ये उच्च भूमि हो गई यहाँ की। और आंतरिक निम्न भूमि है उसमें केंटुकी और टेनेसी का असमतल क्षेत्र। अब ये देखो केंटुकी और टेनेसी का आप स्टेट देखिए कि ये कहाँ पड़ती है, तो वो क्षेत्र क्या हो गया, आंतरिक निम्न पठार वाला क्षेत्र हो गया, जो कि कैसा है, असमतल क्षेत्र है।
और कम्बरलैंड पठार को सम्मिलित इसमें किया जाता है। इस नदी, इस क्षेत्र में नदी अपरदन के कारण टेनेसी के नेसविले बेसिन और ब्लू ग्रास बेसिन का निर्माण हुआ है। ठीक है, दो बेसिनों का निर्माण हुआ है, नेसविले और ब्लू ग्रास बेसिन का निर्माण इस आंतरिक निम्न पठार के क्षेत्र पर हुआ है। इस प्रकार ये पांच भाग मध्यवर्ती मैदान जो है, मध्यवर्ती मैदान को पांच भाग किए हैं, ये हैं। और इस प्रकार आप ये अपन जो भूगर्भिक संरचना के बारे में चर्चा कर रहे थे, भूगर्भिक संरचना जो उत्तरी अमेरिका की है, तो ये आपके एक क्वेश्चन आता है, तो बड़ा क्वेश्चन आता है, तो थोड़ा इसमें आप समझेंगे तो मैप के थ्रू आप इसको समझेंगे तो बहुत आसानी रहेगी। और कोई ऐसा टिपिकल टॉपिक नहीं है, थोड़ा सा मैप पे कॉन्सेंट्रेट, मैप आपको अच्छी तरह आएगा तो आप जो लाइन है इसके साथ साथ आप मैप में अप्लाई करोगे तो आराम से आपको ये समझ में जाएगी। ठीक है, धन्यवाद।